Hello everyone, I am Ramesh Pal and you are watching your favourite YouTube channel divyagyanganga. आज हम पढ़ेंगे present continuous tense. Present continuous tense के सेंटेंसों को किस तरह से हिंदी से अंग्रेजी में हम ट्रांसलेट करेंगे, उनका अनुवाद करेंगे, उनको देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि present continuoustense की पहचान क्या है, कैसे पहचानें कि ये जो सेंटेंस है वो present continuoustense में है। इसके लिए आप देख सकते हैं कि जो भी सेंटेंस होते हैं उसके अंत में, उसकी जो मूल क्रिया होती है उसके अंत में रहा हूँ, रहे हैं, रहे हो, रहा है, रही हैं इत्यादि शब्द लगा हो तो इनका अनुवाद हम present continuoustense में करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको present indefinite tense के विषय में पढ़ना हो तो उसकी लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ, प्लीज़ आप उसको भी पढ़ लीजिएगा। हाँ, अब इसकी देखते हैं बनावट कैसी होती है। इसमें सबसे पहले हम सब्जेक्ट रखते हैं। सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट के नंबर और जेंडर के अनुसार इज, एम, आर का प्रयोग करते हैं। आई के साथ एम का प्रयोग और सभी सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए हम इज का प्रयोग करते हैं और सभी प्लूरल सब्जेक्ट के लिए आर का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद क्रिया का मूल रूप लिखते हैं, उसमें I N G लगा देते हैं। उसके बाद अदर वर्ड का प्रयोग, दूसरे शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे खुशी जोर जोर से हंस रही है, यहाँ सब्जेक्ट क्या है, खुशी, कौन सा पर्सन है, थर्ड पर्सन और सिंगुलर है, इसलिए खुशी के साथ इज लगेगा। खुशी इज लाफिंग लाउडली, क्या होगा, खुशी इज लाफिंग लाउडली। हमारी गायें घास खा रही हैं, our cows are eating grass. Our cows बहुवचन में है, इसके लिए आर का प्रयोग किया गया, ईटिंग ग्रास। मैं मैदान में टहल रहा हूँ, इसका translation करेंगे I am walking in the field. अब देखते हैं हम निगेटिव सेंटेंसेस। निगेटिव सेंटेंसेस की बनावट उसी प्रकार होती है जिस प्रकार की अफर्मेटिव सेंटेंसेस की होती है, परंतु इसमें हेल्पिंग वर्ब माने इज, एम, आर और मूल वर्ब के बीच में नॉट का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं कहानी नहीं लिख रहा हूँ, I am not writing a story, I am not writing a story. यहाँ पर I am और writing, I am helping verb है और राइटिंग क्या है, मूल वर्ब है, इन दोनों के बीच में लिखा गया। उसका भाई समाचार, समाचार पत्र नहीं पढ़ रहा है, his brother is not reading a newspaper. यहाँ नॉट किसके बीच में, इज और रीडिंग के बीच में। अगला देखें कि माली फूलों को नहीं तोड़ रहा है, the gardener is not plucking flowers, the gardener is not plucking flowers. अगला देखें, मैं कल वहाँ नहीं जा रहा हूँ, मैं कल वहाँ नहीं जा रहा हूँ, इसका होगा I am not going there tomorrow, I am not going there tomorrow. इसके बाद हम पढ़ेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में helping verb is am are को वाक्य के पहले रख देते हैं, मतलब सब्जेक्ट से पहले रख देते हैं, उसके बाद वर्ब में I N G लगाते हैं, फिर अदर वर्ड का प्रयोग करते हैं। जैसे क्या सत्यजीत कल आ रहा है, इसका translation करेंगे is Satyajit coming tomorrow, Is Satyajit coming tomorrow? क्या आप लोग उसकी मदद कर रहे हैं? Are you helping him? Are you helping him? क्या तुम्हारी शिक्षिका तुम्हें पढ़ा रही है? Is your teacher teaching you? Is your teacher teaching you? इसके बाद दोस्तों हम पढ़ेंगे कि present_continuoustense का प्रयोग कब और कहाँ किया जाता है, उसका स्पेशल यूजेज पढ़ेंगे। स्पेशल यूजेज, इसका पहला यूज है निकट भविष्य में होने वाली निश्चित व्यवस्था, कार्यक्रम, कोई योजना है उसको बताने के लिए किया जाता है। जैसे वह कल ही एक कंप्यूटर खरीदेगा या खरीद रहा है, तो इसको लिखेंगे he is buying a computer tomorrow. He is buying a computer tomorrow. मैं अगले सप्ताह अपनी गाड़ी बेच दूंगा या मैं बेच रहा हूँ। मैं अगले सप्ताह अपनी गाड़ी बेच रहा हूँ। इसका translation करेंगे I am selling my car next week. I am selling my car next week. भविष्य के इरादों को भी बताने के लिए हम present_continuoustense का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं एक नई गाड़ी खरीदने जा रहा हूँ। I am going to buy a new car. उसका भाई एक दुकान खोलेगा या खोलने जा रहा है। इसको ट्रांसलेट करेंगे his brother is going to open a shop. His brother is going to open a shop. वे लोग अपनी पुरानी कार बेचने जा रहे हैं या वे लोग अपनी पुरानी कार बेचेंगे। इसका translation करेंगे they are going to sell their old car. They are going to sell their old car. अगला प्रयोग हम करते हैं कि हमारी वर्तमान अवस्था में कोई टेम्परेरी कार्य हो रहा हो, कोई अस्थायी कार्य व्यापार किया जा रहा हो, तो उसको बताने के लिए हम करते हैं। जैसे हम लोग इन दिनों बिजली की समस्या झेल रहे हैं। इसका translation करेंगे we are facing electricity problem these days. We are facing electricity problem these days. मेरे विद्यालय के अधिकतर छात्र अच्छा कर रहे हैं। इसको translation करेंगे most of the students of my school are doing well. Most of the students of my school are doing well. सभी लड़के बैठे हुए हैं और बात कर रहे हैं। इसका translation करेंगे all boys are sitting and talking. All boys are sitting and talking. तो दोस्तों आपके लिए मैं तीन सेंटेंसेस दे, देता हूं जिसे आप translation करके कमेंट बॉक्स में लिखें। पहला है मेरा भाई अगले वर्ष लंदन जाएगा या मेरा भाई अगले वर्ष लंदन जा रहा है। दूसरा सेंटेंस पटना इन दिनों जल की समस्या झेल रही है। तीसरा बच्चा खिलौने से खेल रहा है। तो बच्चों ये वीडियो आपको कैसे लगा इसे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की नई नई वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। Thank you for watching.